समझ नहीं आ रहा भाई मेरे तो।
अब आवाज़ इधर से आई है, इस पेड़ के पास से।
अब इधर से आने लगी आवाज़, है ना, बोलने की। तो यहाँ पर अगर कोई ऐसी शक्ति है तो वो एक बार और इसके सामने से जाएगी तो हमें पता चल जाएगा। चल गया। गाइस, paranormal इन्वेस्टिगेशन के अंदर ना मोशन सेंसर का बहुत बड़ा रोल है, बहुत बड़ा। ये मोशन सेंसर एक ऐसी चीज़ है, कोई लाइट की मतलब स्पीड, ये क्या है
ये आवाज़ थी ना कुछ।
भाई, यहाँ है ना आवाज़ें काफ़ी बढ़ गई हैं, है ना। क्या आप चाहते हैं हम यहाँ से चले जाएं? जल गई। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले बात कर लेते हैं मोस्ट ट्रस्टेड ऐप के बारे में, लोटस 365, जिसके ब्रांड एम्बेसडर हैं काजल अग्रवाल, नवाजुद्दीन सिद्दीकी और उर्वशी रौतेला जी। यह सबसे पुरानी गेमिंग कंपनी में से एक है जो भारत में लगभग 2015 से एक्टिव है। यहाँ पर आपको फुटबॉल, टेनिस और क्रिकेट के अपडेट्स भी मिल जाते हैं। आप यहाँ पर हजार से भी ज्यादा लाइव गेम खेल सकते हैं और बहुत सारे रिवॉर्ड जीत सकते हैं। इस प्लेटफॉर्म पर आपको बेनिफिट के साथ प्रमोशंस भी मिलते हैं, साथ ही साथ आपको one to one customer support भी मिल जाता है। तो देर किस बात की है, अभी खेलें और iPhone 13, Royal Enfield, Samsung Galaxy S22 Ultra जैसे एक्साइटिंग गिव अवेज के साथ बोनस ऑफर का लाभ उठाएं। अभी डाउनलोड करें लोटस 365। आज की जो कहानी है ना, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही ज़्यादा, जैसे आज मैं ये सिंपल एक टॉर्च लेके आया हूँ ना, ऐसे ही भारत में लाखों लोग ना हर रोज़ रात को जाते हैं इन खेतों में। इन्हीं खेतों में जब हम शहरों में अपने घरों में सो रहे होते हैं, दिन की गर्मी से बचने के लिए, और रात को गांव में ज़्यादातर बिजलियां आती हैं, पानी जो होता है रात को चलता है। पता है क्या, हम बहुत मॉडर्नाइज हैं, हम बहुत मॉडर्न हैं, हम नहीं मानते बहुत सारी चीज़ों को, लेकिन आज की जो कहानी है ना, आज की कहानी सौ फीसदी सच है, क्योंकि जिसने मुझे आज की ये कहानी सुनाई है, मैं खुद देख के आया हूं आज उसका हाल कि एक आदमी कैसे दिमागी तौर पर परेशान और दिमागी तौर पर पागल हो सकता है। रोज़मर्रा की तरह एक आदमी पानी चलाने आता है, खेतों के पास अक्सर ट्यूबवेल बनी होती हैं जिनमें से पानी निकलता है, पंप होता है उस ट्यूबवेल में। बैठा होता है वो अपना आराम से आराम कर रहा होता है उस ट्यूबवेल पे बैठ के। तभी खेतों के अंदर से एक आदमी आता है और उसके पास आकर बैठ जाता है। आमतौर पर क्या होता है ना, गांव के लोग एक दूसरे को जानते होते हैं, एक दूसरे को पहचानते होते हैं सारे। वो जानते होते हैं कि भाई ये मेरे गांव का है या नहीं है, लेकिन वो आदमी उस शख्स को पहली बार देखता है। जब उस इंसान को पहली बार वो देखता है तो वो सोचता है कि मैंने इसको तो पहले कभी देखा नहीं है, आज पहली बार मैंने देखा है। उससे बोलता है कि आप कौन, आपको पहली बार देख रहा हूँ मैं, नए हो क्या आप यहाँ पे? तो जवाब आता है कि हाँ, मैं साथ वाले गांव से हूँ और यहाँ पर किसी के घर पे आया हुआ हूँ। तो वो बोलता है, तो वो उसको बोलता है, जब मैंने कहानी सुनी ना, मैं फील में चला गया, मैं इमेजिनेशन करने लगा, ठीक है। तो जो भी ये कहानी सुन रहा है ना, आपसे दरख्वास्त है मेरी कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको पूरी आज की ये कहानी और स्टोरी समझ में आएगी। तो जब वो आता है, बात होती है, तो वो बोलता है कि भाई रात इतनी हो चुकी है, आप खेतों में क्या कर रहे हैं अगर किसी के घर पे आए हुए हैं तो। तो जवाब आता है कि ऐसे ही टहलने आ गया था। तो वो बोलता है उसको कि अब आप, अ, चले जाइए यहाँ से वापसी, सेफ नहीं है, अ, यहाँ पर अमूनम डकैती भी होती रहती है, लूटपाट भी होती रहती है, अ, छीना झपटी जिसको बोलते हैं हम। तो वो कहता है अकेले हो आप और एरिया सुरक्षित नहीं है, आप अपने घर की साइड चले जाइए। तो वो बोलता है अब तो घर भी मेरा नहीं रहा। ये जवाब सुनकर वो आदमी थोड़ा सा सोचता है कि क्या बातें कर रहा है, थोड़ा पागल वागल तो नहीं है ये। लेकिन वो बोलता है कि कोई नहीं, आप जाइए यहाँ से, अब आप चले जाइए यहाँ से। तो वो बोलता है कि अगर मैं जाऊँगा ना तो आप डर जाओगे। तो ये जवाब सुन के और थोड़ा सा उसके कान खड़े होते हैं और वो पूछता है कि डर जाऊंगा, समझा नहीं मैं ये बात आपकी। तो कहता है कोई नहीं, मैं रोज़ खेतों में आता हूँ भाई, मेरा रोज़ का काम है, मेरे को डर नहीं लगता, आप अभी जाइए यहाँ से। तो वो कहता है मैं बोल रहा हूँ ना कि आप डर जाओगे। तो वो कहता है कोई नहीं, आप एक काम करो, आप मुझे डरा दो, लेकिन आप अभी फ़िलहाल यहाँ से चले जाओ।
तो वो कहता है ठीक है, जैसा आपकी मर्जी। और वो शख्स एकदम से गायब हो जाता है। <laughs> ये चीज़ देखकर जो आदमी होता है वो सोचने समझने की जो उसकी शक्ति और क्षमता होती है वो ख़त्म हो जाती है और वो वहीं पे ब्लैंक हो जाता है, बेहोश हो जाता है। जब वो वहाँ पर बेहोश होता है ना तो उसकी आंख खुलती है और वो आंख खोल के देखता है कि आठ दस आदमी उसको जगा रहे होते हैं कि भाई मोहन क्या हुआ, कैसे तू यहाँ पर बेहोश पड़ा हुआ है। तो वो पूछता है टाइम क्या हो रहा है। सुबह के छः बज रहे होते हैं और ये जो वाक्य था वो रात के बारह बजे का था। छः घंटे वो वहाँ पे बेहोश पड़ा रहा। और ये वो घर था, ये वो ट्वेल्व थी जो सामने आप देख रहे हो, जिसका वाक्य मैं आपको बता रहा हूँ। इसी ट्वेल्व में सारी घटना होती है। इन खेतों के बीच से वो निकल के आद, अभी यहाँ पर जो देख रहे हो ना आप सामने जो ये सपाट मैदान है, ये अभी सपाट मैदान है, पहले यहाँ पर ईखें हुआ करती थी, गन्ने के खेत थे। देखो आप उधर देख सकते हो, वो गन्ने के खेत हैं सारे उधर। अभी ये पूरा सपाट मैदान है और ये वो ट्वेल्व है। आ जाओ इधर थोड़ा सा आप। और यहाँ पर वो बंदा बैठा होता है और इन्हीं गन्ने के खेतों में से आदमी यहाँ से चढ़कर यहाँ पर आकर उसके पास बैठता है। पता है क्या, बहुत इजी है, जब तक हमें भूत या प्रेत जिनको हम बोलते हैं ना वो ना दिखे। समझ रहे हो आप मेरी बात? बहुत आसान है। और नहीं दिखे तभी तक हम बहुत कूल हैं और बहुत अच्छे हैं, लेकिन अगर आपको ऐसी कोई चीज़ दिख जाए और वो गायब हो जाए ना, तो इमेजिन करो उसके बाद आपकी जो ज़िंदगी होती है ना वो बदल जाती है। चौबीसों घंटे एक डर और एक साया लगता है आपको मेरे साथ है और आपके साथ ही ये क्यों हुआ। वो मैंने आज जब उस इंसान को देखा ना तो मैं हक्का बक्का रह गया, सोच में पड़ गया कि इस आदमी ने अपनी आंखों से ये जो देखा है, जो बता रहा है। उसके बाद थोड़े दिन तक उसकी तबीयत खराब रहने लगी, बुखार चढ़ जाता था डर के मारे सोच के। थोड़े दिन बाद वो आता है, एक रात को एक जगह से ही आ रहा होता है और पीछे से उसको एक आवाज़ सुनाई देती है उसके नाम की। वो पीछे पलट के देखता है तो कोई नहीं होता। थोड़ी दूर तक और आगे चलता है, जैसा भी यहाँ से कहीं से आवाज़ आ रही है चिल्लाने की।
आवाज़ आ रही है ना चिल्लाने की।
हाँ, तो वो जा रहा होता है आदमी, जब जा रहा होता है देखता है कि फिर से वही आवाज़ उसको दोहराती है और उसको देखता है कि एक पेड़ है, उसके पेड़ के पास उसको कुछ साया दिखाई दे रहा है। ये वो पेड़ है जिस पे भी मैं टॉर्च मार रहा हूँ। इस पेड़ के पास वो साया उसको दोबारा दिखाई देता है और वो उसको इग्नोर करके चला जाता है, क्योंकि उसके साथ पहले यहाँ पर वही हादसा हो रखा था। और वो इस रोड से आगे चलता जाता है, चलता जाता है, चलता जाता है, लेकिन चांद, जैसे कि आज चांद, चांदनी रोशनी की रात है, ऐसे ही वो रात होती है और उसको लगता है कि एक परछाई उसके साथ ही चले जा रही है, लेकिन कुछ दिख नहीं रहा। कभी जब तक हमारी ज़िंदगी में ऐसी घटना या फिर ऐसी चीज़ें नहीं हुई होती है ना, तब तक ही हमें लगता है कि ऐसी कोई घटना ना घटी है ना हुई है। लेकिन ऐसी घटनाएं अगर किसी के साथ हो जाए तो सच में उसकी ज़िंदगी बदल जाती है। हमेशा डर और वही चीज़ उसको टॉर्चर करती रहती है, बार बार उसको वही सपने और वही ख्याल आते रहते हैं। वो मैंने आज अपनी आंखों से देखा। तो आज का जो हमारी इन्वेस्टिगेशन है ना, वो यही रहने वाली है, क्योंकि एक बार नहीं, दो बार, और एक आदमी नहीं, बीसों आदमियों के साथ यहाँ पर कुछ ना कुछ भूतहा, जिसको आप paranormal activity बोलते हो, घटनाएं हुई हुई हैं। तो देखते हैं आज हमें क्या देखने को मिलता है। निकालें यूवी लाइट। बहुत कम लोग आते हैं यहाँ पे रात को। इसी की हालत से आप देख सकते हो कि कितने दिन हो गए शायद इसको चली भी नहीं है। यहाँ पर पूरी बोरी ये सब कुछ पड़ा हुआ है। पीछे की साइड भी देखो, ये पाइप जो रात को पानी ही चलाते थे, देखो ये पाइप है सारे, ये जो कटे हुए रखे हुए इधर दिख रहे हैं।
हाँ।
थोड़ा सा उधर से घूम के आते हैं। ये सारे पाइप ही हैं। बहुत दूर कहीं खेती, ट्रक ट्रैक्टर चल रहा है रात को, और गानों की आवाज़ भी आ रही होगी आपको। वो हमसे कई किलोमीटर दूर है, लेकिन आवाज़ तो आवाज़ है ना, आ रही होगी रात को भी, भी।
ये देखिए, इधर भी पाइप पड़े हैं बहुत सारे, दिख रहे हैं उधर की साइड। ये देख, ये पाइप है कटे हुए, क्योंकि अब यहाँ पर वो पानी नहीं चलाते हैं रात को, ठीक है। इस वाले खेत में उस पेड़ तक कैसे जाया जाएगा rakesh? ये तो गीली मिट्टी पड़ी है पूरी, और हम जिसमें जैसे इसमें पैर रखेंगे ना धंस जाएंगे हम। साइड साइड से कोशिश करते हैं चलने की, है ना। यही वो गन्ने के खेत थे भाई, ईख थी पूरी, जो अब फिलहाल चल, चल जाएगा काम। आवाज़ सुन रहे हो कहीं से ना, लोहा पीटने की आवाज़ आ रही है। ये पूरे अब ये इधर की साइड अलग ही खेत है और हम इसी खेत में चले जा रहे हैं, haunted खेत। और अभी जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं ना, ज़्यादा गीली होती जा रही है, और जूतों की ऐसी तैसी तो हो ही गई है, ऊपर ही चढ़ना पड़ेगा हमें किसी तरीके से, है ना। आगे जाया नहीं जाएगा, धंस जाएंगे हम, आगे नहीं जाया जाएगा भाई, because ये पूरा इतनी गीली हो गई है कि हम इसमें धंसे चले जा रहे हैं।
इधर से आ जाओ।
हैं?
हाँ, यहीं से, यहीं से चल रहे।
ये आवाज़ कैसी आ रही है, सुन रहा तू?
हाँ, चिल्लाने की आवाज़ आ रही है, ये काफ़ी देर से आ रही है।
जूतों की दिखा दे भाई, कैसी ऐसी तैसी हुई है। हट, सामने देखने तो दे मेरे को, बहुत दूर है यार पेड़ तो rakesh, इसमें से चला जाए। ये कहता है
जा सकते हैं। सांप देख कर,
हम्म
सांप वगैरह।
सांप वगैरह मुश्किल है वैसे वहाँ तक पहुँच पाना है।
चलो चलो चल जाएंगे।
नहीं पहुँच पाएंगे, देख आगे झाड़ी पूरी बंद है।
वहाँ तक चल के तो देखेंगे। ये आवाज़ आ रही है ना?
ये इतनी ज़्यादा चिल्लाने की आवाज़ आ रही है यार, हैं? वही देखेंगे चल के पहले क्या ड्रामा है। हैं? आइयो।